दोस्तों हमारी इस दुनिया में कई बार कुछ ऐसा हो जाता है जिसे हम समझ नहीं पाते और कुदरत के ये करिश में महान वैज्ञानिक भी नहीं समझा पाते आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी ही चीज़े दिखाऊँगा अगर आपको पता है कि इन में से कौन सी चीज कैसे होती है तो कॉमेंट करके जरूर बताईएगा चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ क्या आपने कभी ऐसे पत्थर के बारे में सुना है जो एक जगह से दूसरे जगह पर ट्रेवल करता हो नहीं न अब आखिरी पत्थर ऐसा करेगा भी क्यों वो तो भारी धातों की तरह होते हैं जिसे अगर बाहरी ताकतों से हिलाया नहीं गया तो नहीं हिलते तो फिर कैलिफोर्निया और नवादा के बीच स्थित डेथ वैली नेसनल पार्क में क्या हो रहा है दोस्तों यहाँ पर मौजूद पत्थर रातो रात एक जगा से दूसरी जगा मिट्टी में निशान बना कर आगे खिसक जाते हैं इन्हें देखकर ऐसा लगता है जिसे ये बिलकुल पानी में चलने वाली नाव की तरह मिट्टी पर तैर रहे हूं पहली बार करीब 100 साल पहले साइंटिस्ट्स ने इस अनोखी चीज को नोटिस किया था तब से लेकर अब तक इसके संबंध में कई सारी थियोरी दी जा चुकी हैं जिसमें एलियन्स की थियोरी भी शामिल है लेकिन सबसे यकीन करने वाली थियोरी मैगनेटिजम की मानी जाती थी जिसके मुताबिक धर्ती के मैगनेटिजम से पत्थर पर डायरिक्ट असर पड़ रहा था और वो एक जगां से दूसरी जगां हिल रहे थे लेकिन संदोजार चौधा में जब इन्हें गौर से स्टडी किया गया तब कुछ और ही देखने को मिला असल में ये पत्थर एक सूखी नदी पर पड़े रहते हैं रात में ये नदी पानी से भर जाती है और फ्रीज हो जाती है सुबह होते होते ये पानी पिघल जाता है और फिर से भाब बन जाता है इस वज़े से ये पत्थर बरफीले नदी पर फिसल कर कुछ फीट आगे वड़ जाते हैं फैरी सर्कल्स नामीबिया का नामीब रेगिस्तान एक बेहधी रहस में गोलाकार वनस्पतियों का घर है ये हर थोड़ी दूर पर रेगिस्तान में गोलाकार सा एक शेप बना देते हैं एक महान मैथमेटेशियन ने इन्हें पोल का डॉट ड्रेस भी कहा है जो की शायद गलत भी नहीं है इन सर्कल्स का आकार साथ से उननचास फीट डायमेटर का हो सकता है स्थानी लोगों का मानना है कि इन वनस्पतियों का इस अद्भुत आकार में होना असल में फैरीज का काम है वहीं कुछ लोग कहते हैं कि ये असल में भगवान के पैरों के निशान है आश्चरी की बात तो ये है कि ठीक तरह से साइंटिस्ट भी नहीं बता पा रहें कि ये पोधे इस तरह का आकार क्यों ले रहे हैं कुछ खोजकरता मानते हैं कि इन्हें प्यासे पौधों ने बनाया है जो पानी धोड़ने के लिए दूर तक अपनी जड़ों को पहुँचाना चाहते हैं वहीं कुछ वैग्यानिक मानते हैं कि ये आकार दीमग की कॉलोनीज बना रही हैं और अपने घर को बढ़ा कर रही हैं चॉकलेट हिल्स जैसा आप सोच रहे हैं ये उस तरह की पहाड़ी नहीं है यहाँ चॉकलेट्स नहीं उगाए जाते लेकिन फिलिपिन्स में मौझूद इन पहाड़ीों का साइज बिल्कुल एक समान सा है अच्छे मौसम में इनके उपर हरे भरे पौधे उपते हैं वहीं गर्मी का सीजन आने पर यही पौधे मर जाते हैं और ब्राउन कलर के हो जाते हैं इस वज़े से दूर से देखने पर ऐसा लगता है मानों इन पर चॉकलेट्स गड़े हुए हों दोस्तों ये सब चीजे तो हम देख कर ही बता सकते हैं लेकिन असली सवाल ये है कि आखिर इस तरह के बिल्कुल एक ही आकार के पहाड़ आई कहां से और एक साथ इतने सारे कैसे बन गए क्या इनका इजात एक ही जाइंट्स लोगों यानि बड़े इंसानों का घर हुआ करता था वो खुद अपने हाथों से इन पहाड़ियों को आकार देते थे और इनके अंदर रहा करते थे लेकिन ये केवल कहने की बाते हैं क्योंकि आज तक इस बात का कोई भी सबोत नहीं मिला है लेक हिलियर हमने क काली, सफेद, नीली इन सभी तरह की नदियों के बारे में सुना है लेकिन क्या कभी आपने पिंक कलर की नदी के बारे में सुना है आस्ट्रेलिया में मौझूद लेक हिलियर कुछ ऐसी ही नदी है कुछ लोगों का मानना था कि ये केवल लाइट के रिफलेक्शन की वज़ नदी के पानी को एक बोतल में डाला गया तब भी इसका कलर पिंक ही था एक साइंटिस्ट्स के गृप ने इस पानी का सैंपल लिया और इसे कुछ दिनों तक ऐसे ही रख दिया लेकिन कुछ दिनों के बाद भी इसके कलर में कोई फरक नहीं आया तो आखिर ये हो कैसे रहा बदकिस्मती से किसी को भी इस सवाल का जवाब नहीं मालूम पर बहुत सारी थियोरीज के मुताबिक ये केमिकल रियक्षन या फिर पानी में मौझूद विभिन प्रकार के बैक्टिरियास की वज़से हो रहा है बॉल लाइटनिंग लेकिन तब भी इसे स्टडी करना बहुत ही मुश्किल है कई बार इसे लैब में भी बनाने की कोशिस की गई थी लेकिन केवल असफलता ही हाथ लगी कई बार खोचकरताओं ने इसे थियरीज के माध्यम से बहुत समझाने की कोशिस की कि तुफान के वक्त हवा इलेक्ट्रिकली चार्जड हो जाती है और उसमें मौजूद मैगनेटिजम की वज़ा से हमारा दिमाग धोखा खाने लगता है इस तरह से काफी कुछ बताते हैं पर असल में क्या होता है ये तो शायद बिजली के देवता पेरून या फिर थौर से ही पूछना होगा आपको जानकर हैरानी होगी कि धर्ती पर लगभग जितने भी रेगिस्तान हैं जहां तेज हवाएं चलती हैं और जहां रेत के पहाड हर दिन अपना रूप बदलते हैं वहां हमें धर्ती के गाने की आवाज सुनाई देती है कैलिफोर्निया से लेकर आफरीका तक और चीन से लेकर कतार तक लगभग 35 डिजर्ट्स में अजीब से म्यूजिक की आवाज सुनाई देती है ये आवाज बिलकुल मदुमक्खी के भिन भिनाने की आवाज की तरह है भले ही आप कभी रेगिस्तान नहीं गए हों लेकिन फिर भी आपने ये आवाज जरूर सुनी होगी क्योंकि अक्सर फिल्मों में जब रेगिस्तान का कोई सीन आता है तो इसी तरह की धुन बैक्ग्राउंड में बज़ती है लेकिन ये आवाज आखिर कौन से साइंटिफिक प्रिंसिपल की वज़े से होती है ये बता पाना बेहद ही मुश्किल है एक स्टडी के मुताबिक आवाज की ये अलग-अलग तरंग रेट के दाने की साइज और हवा की रफतार के उपर निरबर होती है लेकिन साइंटिस्ट्स ये पता नहीं लगा पाए हैं कि रेट के इस तरह फ्लो होने से म्यूजिक का साउंड कैसे पैदा होता है जब भी हम किसी पहाड की उपर बने रोड पर अपनी गाड़ी को चलाते हैं तब धलान से हमारी गाड़ी अपने आप रफतार पकड़ कर नीचे आने लगती है और बिल्कुल इसी तरह इस पहाड़ी के उपर चलने के लिए हमें ज्यादा पावर से गाड़ी को चलाना पड़ता है लेकिन क्या आपने कभी ऐसे पहाड़ वाले रास्ते के बारे में सुना है जिसमें गाड़ियां अपने आप धलान पर चल जाती है मैं आपको बता दू ऐसी पहाड़ी हमारे इंडिया में ही स्थित है लेह शहर से 30 किलोमेटर की दूरी पर ये छोटा सा रोड है जहाँ पर गाड़ी बिना स्टार्ट किये धलान पर चड़ जाती है कार का इंजन बंध होने के बाद भी गाड़ी इस रोड पर 20 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से धलान पर चड़ती जाती है इस अधवत रोड को कई और नाम दिये गए हैं जैसे की मिस्टरी हिल और ग्रैविटी हिल लेकिन आखिर क्यों ये रोड ग्रैविटी के सभी सिधानतों को तोड़ रहा है हाला कि इसका साइंटिफिक एक्स्प्लेनेशन दिया जा सकता है लेकिन यहां रहने वाले मूल निमासी आपको कुछ और ही कहानी बताएंगे यहां के लोग मानते हैं कि ये रोड सीधा स्वर्ग की तरफ ले जाता है कहते हैं जो इनसान दिल का सच्चा होगा वो इस रास्ते से सीधा स्वर्ग पहुँच जाएगा और जो लायक नहीं होगा वो रोड पर चलता ही चला जाएगा दोस्तों इसके संबंध में दो scientific theory बताई गई हैं जिसमें से सबसे common तो ये है कि इस पहाड़ी पर बहुत ही ताकतवर magnetic force है जो गाड़ी को उपर की तरफ खीचने में मदद कर दी है माना जाता है कि ये magnetic force इतनी ज्यादा ताकतवर है कि Indian Air Force भी इस रास्ते से नहीं कुजरती कि कहीं उनके उपकरण खराब न हो जाएं वहीं एक और बेहदी popular theory है optical illusion की इस theory के मताबिक असल में road पर कोई भी magnetic force नहीं है बलकि optical illusion की वज़ा से हमें नीचे की तरफ जा रही धलान उपर की तरफ जाने वाली धलान जैसी दिखती है इस road के शुरुवात में एक board भी लगा हुआ है जहां से आप इस चीज को feel कर सकते हैं वैसे तो ये road पूरे साल खुला रहता है लेकिन अगर आप जुलाई से अक्टूबर के बीच यहां आएंगे तो इसका बहुत मजा ले पाएंगे ग्रीन फ्लेस एक बेहती अद्भुत कुदरत का करिश्मा है जो केवल सुर्योदय या सुर्यास्त पर ही दिखाई देता है इस समय में सिर्फ एक सेकंड के लिए आपको समुंदर में हरे कलर की लाइट दिखेगी ये बेहती दुरलखना जा रहा है जिसे देखने के लिए अपनी पूरी जिंदगी इसे ढूडने में लगा देते हैं माना जाता है कि जब एक रूह दूसरी दुनिया में जाती है तब हरे कलर की लाइट पैदा होती है लेकिन ये केवल सुर्य की किरन और धर्ती के वातावरण के मेल से होने वाला एक प्रकृती का करिश्मा है दोस जय हिंद